जय श्री राधा रानी सरकार की, जय श्री कृष्ण भगवान की, जय श्रीमद्भागवत महापुराण की। Mandir Shri Bansi Wale Mahatma यूट्यूब चैनल की ओर से हम आप सभी भक्तों का हार्दिक अभिनंदन करते हैं। आज हम आपको सुनाने जा रहे हैं श्रीमद्भागवत महापुराण के अध्याय बावन की परम पावन कथा। इस अध्याय का नाम है रुक्मणी हरण का वृत्तांत। इससे पिछले अध्याय की कथा में रुक्मणी हरण का प्रसंग आरंभ हो चुका है। अब उससे आगे की कथा। बोल श्री राधा कृष्ण भगवान की जय, बोल श्रीमद्भागवत महापुराण की जय। पिछले अध्याय की कथा में आपने सुना था कि किस प्रकार रुक्मणी एक ब्राह्मण के हाथ भगवान श्री कृष्ण जी के पास संदेश भेजती हैं। अब उससे आगे की कथा। श्री शुकदेव जी महाराज कहने लगे हैं कि हे राजा परीक्षित, इस चिट्ठी को पढ़कर श्री कृष्ण जी ने बहुत प्रसन्न होकर ब्राह्मण का हाथ पकड़ लिया और उसे कांत में ले जाकर कहा कि हे ब्राह्मण देवता, मैंने जब से देवऋषि नारद जी के मुख से रुक्मणी के रूप अथवा गुणों को सुना है, उसी दिन से मैं भी उससे प्रेम करने लगा हूँ। मुझे ये मालूम है कि रुक्माग्रज रुक्मणी का विवाह मेरे साथ नहीं होने दे रहा है, अतः आप रात्रि को तो यहीं पर विश्राम कीजिए, प्रातःकाल मैं आपके साथ चलूँगा। हे ब्रह्ममूर्ति, जिस प्रकार अग्नि संपूर्ण वन को भस्म कर देती है, उसी प्रकार मैं शत्रुओं की संपूर्ण सेना को जीतकर रुक्मणी को ले आऊँगा। भगवान श्री द्वारिकानाथ जी की ये बात सुनकर उस ब्राह्मण को धीरज हुआ है। प्रातःकाल होने पर श्री मुरली मनोहर ने दारुक सारथी द्वारा रथ मंगवाया और उस रथ पर ब्राह्मण देवता सहित बैठकर कुंडिनपुर की ओर प्रस्थान किया है। जब बलराम जी ने यह समाचार सुना कि श्री कृष्ण जी अकेले ही कुंडिनपुर गए हैं, तो उन्होंने राजा उग्रसेन के पास जाकर कहा कि हे महाराज, हमने सुना है कि राजा शिशुपाल रुक्मणी से विवाह करने के लिए कुंडिनपुर पहुंचेगा तथा श्री श्याम सुंदर का उनसे भयंकर युद्ध होगा, इसलिए यदि आप आज्ञा दें तो हम लोग भी उनकी सहायता को चले जाएं। राजा उग्रसेन कहने लगे हैं, हे बलभद्र, तुम मेरी संपूर्ण सेना के साथ शीघ्र चले जाओ, श्री कृष्ण चंद्र तुम्हें मार्ग में ही मिल जाएंगे। ये सुनकर बलराम जी सेना को लेकर मार्ग में श्री कृष्ण जी से जा मिले और उनसे ये पूछने लगे हैं कि आप इस प्रकार अकेले क्यों आ गए। उस समय श्री कृष्ण जी ने ये उत्तर दिया है कि रुक्मणी की व्याकुलता के कारण मुझे इतनी शीघ्रता करनी पड़ी। अस्तु, जिस दिन शिशुपाल की बारात जाने वाली थी उसी दिन भगवान श्री कृष्ण जी भी कुंडिनपुर में जा पहुंचे हैं। वहां जाकर देखा कि सब और मंगलाचार तथा सजावट हो रही है। प्रभु श्री कृष्ण जी राजा भीष्मक के बाग में जाकर ठहर गए और उस ब्राह्मण से बोले कि तुम रुक्मणी के पास जाकर हमारे आगमन का समाचार कह दो।
कि जिससे उसको धीरज हो जाए। उधर बारात के आगमन का समाचार सुनकर राजा भीष्मक अपनी सेना को साथ लेकर बारात की अगवानी करने के लिए चले हैं और राज मंदिर में स्त्रियां मंगलाचार करने लगी हैं। राजा ने बारात को जनवासे में ठहराकर भोजन के लिए उत्तमोत्तम पदार्थ भेज दिए तथा इधर पुरोहित ने रुक्मणी के हाथ में कंगन बांध दिया। इतनी कथा सुनाकर श्री शुकदेव जी महाराज कहने लगे हैं, हे राजा परीक्षित, रुक्मणी को श्री श्याम सुंदर के आने का समाचार प्राप्त नहीं हुआ था, अतः वह चिंता करने लगी कि क्या कारण हुआ जो श्री श्याम सुंदर अभी तक नहीं पधारे। तभी उन ब्राह्मण देवता ने आकर कहा है कि हे रुक्मणी, श्री श्याम सुंदर यहाँ बाग में ठहरे हुए हैं, उनके पीछे पीछे बलराम जी सेना सहित चले आ रहे हैं। ब्राह्मण देव के मुख से ये वचन सुनकर रुक्मणी अत्यंत प्रसन्न होकर ब्राह्मण देवता से ये कहने लगी है कि हे ब्राह्मण देवता, आपने श्री मुरली मनोहर के आगमन का समाचार सुनाकर मुझे जो प्रसन्नता प्रदान की है, उसके बदले यदि मैं तुम्हें तीनों लोकों की संपत्ति दे दूं तो भी ऋण नहीं हो सकती हूँ। इतना कहकर जैसे ही रुक्मणी ने उस ब्राह्मण की ओर कृपा दृष्टि से देखा, वैसे ही उस ब्राह्मण के घर सदा के लिए महालक्ष्मी माँ का निवास हो गया। तदुपरांत वह ब्राह्मण आशीर्वाद देकर वहां से लौटकर राजा भीष्मक के पास आ पहुंचा और उन्हें श्री श्याम सुंदर के आगमन का समाचार कह सुनाया है। उसे सुनकर राजा अत्यंत प्रसन्न हो रतन आभूषणों की भेंट लेकर अपने चारों छोटे पुत्रों सहित श्री श्याम सुंदर के समीप जा पहुंचे और हाथ जोड़कर इस प्रकार कहने लगे हैं कि हे प्रभु, आपने यहाँ पधार कर मुझे अपने दर्शन देकर कृतार्थ कर दिया है। आप अंतर्यामी हैं, अतः मेरे मन का सब हाल जानते हैं, फिर अधिक क्या कहूँ। इतना कहकर राजा ने उनके ठहरने आदि का उत्तम प्रबंध किया है और उनके भोजन आदि की सब सामग्री बड़े प्रेम से भिजवा दी है। तदुपरांत जब कुंडिनपुर वासियों ने उन दोनों भाइयों की आगमन का समाचार सुना, तब सब लोग आपस में इस प्रकार कहने लगे हैं कि हे भाइयों, रुक्मणी के योग्य सुंदर वर तो श्री श्याम सुंदर जी ही हैं। ईश्वर ऐसा करें कि इन्हीं के साथ रुक्मणी का विवाह हो। अस्तु, जब चार घड़ी दिन शेष रहा तो श्री श्याम सुंदर और बलराम जी कुंडिनपुर की शोभा देखने के लिए रथ में बैठकर नगर में गए हैं। वे जहां जहां भी पहुंचते थे वहां के स्त्री पुरुष उनके दर्शन कर इस प्रकार कहते थे कि यदि श्री नारायण जी के साथ रुक्मणी का विवाह हो जाए तो हम सब भी इन जैसे संबंधी को पाकर धन्य हो जाएंगे। संध्या होने पर दोनों भाई शिशुपाल आदि की सेना को देखकर वापिस लौट आए हैं।
इतनी कथा सुनाकर श्री शुकदेव जी महाराज आगे की कथा का वर्णन करते हुए कहने लगे हैं कि हे राजा परीक्षित, जब रुक्माग्रज ने उन दोनों भाइयों के आने का समाचार सुना तो बहुत क्रोध करके अपने पिता के पास जाकर ये कहा है कि हे पिता, तुम हमें सत्य बताओ कि कृष्ण और बलराम को यहाँ पर किसने बुलाया है। यह सुनकर राजा भीष्मक बोले कि हे पुत्र, मैंने उन्हें नहीं बुलवाया है। तब रुक्माग्रज ने शिशुपाल और जरासंध के पास जाकर ये कहा कि यहाँ कृष्ण और बलराम भी आए हुए हैं, अतः तुम अपने सेनापतियों को सावधान कर दो। इतनी कथा सुनाकर श्री शुकदेव जी महाराज कहने लगे हैं कि हे राजा परीक्षित, श्री श्याम सुंदर अथवा बलराम जी का नाम सुनकर जरासंध ने रुक्माग्रज को ये उत्तर दिया है कि हे मित्र, इन दोनों भाइयों ने कंस को मार डाला, अब ये यहाँ भी उपद्रव किए बिना नहीं मानेंगे। इन्होंने मेरी तेईस तेईस अक्षौहिणी सेना को सत्रह बार मार डाला। जब मैं अठारहवीं बार फिर इनसे युद्ध करने को गया तो उस समय वे दोनों भागकर ऊंचे पर्वत पर जा चढ़े। जब मैंने उस पर्वत में आग लगवा दी तो वहां से ना जाने किस प्रकार ये बचकर निकल गए और अब द्वारिका में जाकर रह रहे हैं। जरासंध के इन वचनों को सुनकर रुक्माग्रज ने अभिमान पूर्वक कहा है कि हे जरासंध, तुम इनसे इतने भयभीत क्यों हो रहे हो? तुम किसी प्रकार की चिंता मत करो, उन्हें हम अकेले ही भगा देंगे। इतनी कथा सुनाकर श्री शुकदेव जी महाराज कहने लगे हैं कि हे राजा परीक्षित, शिशुपाल और जरासंध को धीरज बंधाकर रुक्माग्रज अपने घर लौट गया। उधर प्रातःकाल बारात निकलने की तैयारियां हुई और इधर भीष्मक के घर मंगलाचार होने लगे हैं। जब चार घड़ी दिन शेष रहा तब बहुत सी सहेलियां गाती बजाती हुई रुक्मणी को साथ लेकर महागौरी माता के पूजन करने को चली हैं। उस समय शिशुपाल ने अपने पचास हजार शूरवीर रुक्मणी की रक्षा करने के लिए साथ कर दिए। उस वक्त सहेलियों के बीच में चलती हुई रुक्मणी जी ऐसे सुशोभित हो रही थी जैसे तारागणों के बीच में चंद्रमा सुशोभित होता है। उन्हें चारों ओर से घिरे हुए काले वस्त्र पहने सैनिक ऐसे लगते थे मानो काली घटा ने चांद को घेर रखा हो। मंदिर में पहुंचकर रुक्मणी ने महागौरी माँ का पूरी श्रद्धा भावना से विधि पूर्वक पूजन किया है और हाथ जोड़कर इस प्रकार स्तुति करने लगी हैं। चरणन लेहु प्रणाम मंगलमयी माता उमा, वर दीजिए अभिराम मोर मनोरथ पूरन करी। कि हे महागौरी माता, मैंने बचपन से ही आपकी सच्चे मन से सेवा, पूजा, आराधना की है, अतः आपका मुझे मनोवांछित फल प्राप्त हो, ऐसा वरदान दीजिए। इस प्रकार पूजा अर्चना करके जब मंदिर से बाहर रुक्मणी जी निकली हैं, उस समय रुक्मणी जी के मन में केवल यही आशा है कि श्री श्याम सुंदर यहाँ पर आएं और मुझे यहाँ से ले जाएं। रुक्मणी जी के मन में ये आशा थी। इसी आशा को मन में लिए हुए हाथी के समान मंद गति से रुक्मणी जी आज राज मंदिर की ओर लौटने लगी हैं। ठीक उसी समय आनंद कंद श्री कृष्ण जी का रथ वहां पर आ पहुंचा। उनके रथ की ध्वजा देखते ही सखियों ने प्रसन्न होकर रुक्मणी से इस प्रकार कहा है कि हे सखी, देखो श्री श्याम सुंदर जी आ पहुंचे हैं। सखियों के मुख से ऐसे वचन सुनकर जब रुक्मणी ने प्रसन्न होकर अपने मुख से घूंघट उठाया तो उन्हें श्री कृष्ण चंद्र जी अपने सामने ही खड़े हुए दिखाई दिए। आज रुक्मणी का मन अति प्रसन्न है। ठीक इसी समय श्री मथुरानाथ प्रभु जी ने बिजली की गति से अपना रथ रुक्मणी के बिल्कुल समीप ही खड़ा कर दिया। फिर जैसे ही रुक्मणी ने लज्जाते हुए अपना हाथ बढ़ाया, ठीक वैसे ही उन्होंने अपने बाएं हाथ से रुक्मणी का हाथ पकड़कर रथ में बैठा लिया है और शंख बजाते हुए आज भगवान श्री कृष्ण जी आगे की ओर बढ़ चले हैं। उस समय रुक्मणी अपने व्रत पूजन आदि के सभी फल प्राप्त हुए जानकर पिछले सब शोक, पिछले सब दुख भूल गई। जरासंध तथा शिशुपाल के शूरवीर मुंह ताकते ही रह गए और श्री श्याम सुंदर उन सब के बीच में से रुक्मणी को उठाकर ले गए हैं। आज श्री श्याम सुंदर ने रुक्मणी जी का हरण किया है। वास्तव में रुक्मणी जी सदा के लिए भगवान श्री कृष्ण जी की अर्धांगिनी है। रुक्मणी महालक्ष्मी माँ का स्वरूप है और भगवान श्री कृष्ण जी श्री नारायण भगवान का स्वरूप हैं। इसलिए स्पष्ट कहा जा सकता है कि महालक्ष्मी माँ सदा ही भगवान श्री नारायण जी की सेवा में उपस्थित रहती हैं। तो आज रुक्मणी जी भगवान श्री कृष्ण जी के साथ जा रही हैं। देखते ही देखते भगवान श्री कृष्ण जी का रथ दूर निकल गया। तब सब योद्धागण सावधान होकर उनके पीछे दौड़े हैं। उस समय बलराम जी भी ये देखकर कि श्री कृष्ण जी रुक्मणी को रथ पर बैठाकर द्वारिका की ओर चले जा रहे हैं, अपनी सेना को साथ लेकर उनकी रक्षा करने के लिए उनके समीप जा पहुंचे। उस समय रुक्मणी को घबराई हुई देखकर श्री श्याम सुंदर जी भगवान कहने लगे हैं कि हे रुक्मणी, तुम चिंता मत करो, मैं द्वारिका में पहुंचकर तुम्हारे साथ शास्त्र की विधि के अनुसार विवाह करूंगा। इतना कहकर श्री द्वारिका नाथ जी ने अपने गले की माला उतारकर रुक्मणी जी को पहना दी है।
तो यहीं पर आज की इस कथा का विश्राम होता है। Mandir Shri Bansi Wale Mahatma यूट्यूब चैनल की ओर से आज की इस कथा को सुनने के लिए आप सबका हार्दिक धन्यवाद। भगवान श्री राधा कृष्ण जी की, भगवान श्री रुक्मणी द्वारकाधीश जी की श्रीमद् भागवत महापुराण की अनंत कृपा सदा आप सब पर, आपके परिवार पर बनी रहे। इसी मंगल कामना के साथ जय श्री राधा रानी सरकार की, जय श्री कृष्ण भगवान की, जय श्रीमद् भागवत महापुराण की, जय श्री शुकदेव जी महाराज की। जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे श्याम।